स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे चैनल Bihari family में। साथियों, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे थंबनेल उसमें स्पष्ट किया गया है कि किसी भी कोटि के शिक्षक का स्थानांतरण नहीं किया जाएगा। जी हाँ साथियों, आज पत्र जारी हुआ है ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस को आप अपने डिस्प्ले पर देख रहे होंगे, ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस। माध्यमिक शिक्षा निदेशक सन्नी सिन्हा जी के द्वारा यह पत्र जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है किसी भी कोटि के शिक्षक का स्थानांतरण नहीं करने के संबंध में। तो देखते हैं पत्र में क्या लिखा गया है, पूरे डिटेल्स देखते हैं। वहां से उपर्युक्त विषयक आप अवगत हैं कि पंचायती राज संस्थाओं एवं नगर निकाय संस्थाओं द्वारा नियुक्त शिक्षकों को बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के तहत नियुक्त विद्यालय अध्यापकों के वेतनमान एवं सेवा शर्त के समान बनाने हेतु बिहार विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 अधिसूचित की गई है। उक्त नियमावली के नियम चार के तहत बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा मार्च अप्रैल माह में सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया, जिसमें एक लाख सत्तासी हजार आठ सौ अठारह स्थानीय निकाय शिक्षक उत्तीर्ण हुए। उक्त शिक्षकों की काउंसलिंग एवं पदस्थापन की कार्रवाई विभाग द्वारा प्रक्रिया प्रक्रियाधीन है। इस बीच विभाग ने निर्णय लिया है कि सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण शिक्षकों के पदस्थापन के पूर्व जिलों में किसी भी तरह के शिक्षकों की स्थानांतरण की कार्रवाई नहीं की जाए। अतः निर्देशानुसार आदेश दिया जाता है कि सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण स्थानीय निकाय शिक्षकों के काउंसलिंग एवं पदस्थापन के पूर्व किसी भी कोटि के शिक्षकों का स्थानांतरण नहीं किया जाए। यदि मुख्यालय को स्थानांतरण के संबंध में किसी भी तरह की सूचना प्राप्त होती है तो संबंधित के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी। तो इस प्रकार से यह स्पष्ट हो गया है कि जब तक विशिष्ट शिक्षकों का पोस्टिंग नहीं हो जाता है तब तक जिला स्तर पर भी किसी भी तरह का transfer और पोस्टिंग का प्रक्रिया नहीं किया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।